सबी पशू पालकों को मेरी राम राम मैं डॉक्टर सोनू गडवाल मादा पशू रोग निदान विभाग में सहायक प्रोफेसर के रूप में कारियरत हूँ आज मैं आप सब के साथ एक ऐसी समस्या का बारे में बात करने वाली हूँ जो की बहुती गंबीर समस्या है पशू में बार-बार फिरना जो हम डेली बेसिंज पे फेस कर रहे हैं जैसे पशू पालक हमारे पास आते हैं इदर क्लेनिक्स में कहते हैं कि जी हम अपने पशू को बार-बार मिलवा रहे हैं अच्छे quality के सीमन से उसका बीज रखवा रहे हैं लेकिन फिर भी क्या है कि वो पशू आगे का नहीं हो रहा तो ये एक हर्याना में बहुत बड़ी समस्या है जैसे कि भैंस में और गाए में हमारा हर्याना जो की एक भैंस प्रधान स्टेट है तो उसमें क्या है कि जो भैंसे हैं वो गर्मी के टाइम में जैसे कि गर्मी बहुत ज़्यादा गर्मी हो जाती है तो उस टाइम वो क्या है ना तो वो आमे में आती हैं अगर वो आमे में आती हैं तो भी वो अगर वो दो से तीन बार अगर उसको टीका रखवाते हैं या जोटे से मिलवाते हैं तो वो फिर भी आगे की नहीं होती है तो पश्वो में जो बार-बार फिरने की समस्या है इसको हम इंग्लिश में repeat breeding syndrome कहते हैं ये syndrome क्यों कहते हैं इसको क्योंकि ये एक कारण से नहीं होता है पश्वो में बार-बार फिरने की समस्या इसमें बहुत सारे कारण हैं जो इसको आगे लेके जाते हैं एक single कोई ऐसा मातर कारण नहीं है जिसे ये problem होती है तो सबसे पहले हमें ये पता होना चीए कि हमारे पश्वो में repeat breeding की समस्या है की नहीं है जैसे कि आपका पश्वो अगर normal आमे में आ रहा है हर महिने 21 दिन में आमे में आ रहा है आमे के time अगर उसके बच्चादाने से लार आ रही है तार आ रही है उस तार में कोई दिक्कत नहीं है आप अच्छे quality के semen से उससे मिलवा रहे हैं तो फिर भी वो आगे की नहीं हो रही है तो उसको हम कहेंगे कि ये repeat breeding syndrome है तो इसके लिए सबसे पहले हमारे क्या कारण हो सकते हैं कि हम इस चीज़ को करें कि ये repeat breeding है तो सबसे पहला कारण है कि जो आपका पशू है जो पिछले ब्यांत में ब्याया है तो उसमें अगर कोई कटड़े की समस्या है या उसमें कोई infection हो गया है तो उसकी वज़े से क्या है वो infection आगे आगे चलता चलता आगे पहुंच गया है वो infection आपको दिखेगा नहीं जो तार देगी भैंस वो बिल्कुल साफ होगा लेकिन उसके अंदर infection होगा उसको हम क्या कहते हैं सब clinical infection है तो उस infection को अगर हमें पताच करना हो तो उसके लिए हमें क्या करना होगा अगर आपका पशू बार बार फिर रहा है तीन बार से अगर आपने ज़्यादा बार मिलवाया है लेकिन फिर भी पशू आगे का नहीं हो रहा है तो आपका सबसे पहला यही काम है कि आप अपने वहां के पशू चिकितसक से मिलिए उनसे आप बात करिए और उनको बताईए वो जनेटेलिया एक्जामिन करेंगे बच्चेदानी का निरक्षन करेंगे बचे दाने में कोई समस्या है की नहीं है वो पताएंगे आपको अगर फिर भी उसके बाद आप कोशिश करिये कि एक सेंपल ले आप वजाइनल सेंपल कहते हैं जो आप युनिवरिस्टी में भीज सकते हैं जो तार आती है उसका सेंपल लेके आप युनिवस्टी में भेजे वहां सेंटरल लैब में आप आके वो सेंपल दीजिए उससे क्या होगा आपके अगर उसकी बच्चदानी में इंफेक्शन है तो वो आपको पता चल जाएगा कि उसमें इंफेक्शन है अगर इंफेक्शन आता है तो आप उसी according आप अपने पशोचिकितसक के पास जाएए और फिर वो आपको उसी के हिसाब से आगे के treatment बताएगा। दूसरा कारण क्या हो सकता है कि हम बस ये करते हैं कि हमने हरा चारा डाल दिया, चार डाल दिया, बस हो गया हमारा काम। लेकिन हम सबसे महतवपूर्ण एक चीज है, खनीज लवन, उसको हम नहीं अपने पशोचों को डेली दे रहे हैं, तो सबसे जरूरी है अगर आप अपने पशोचों को रोज एक मुठी mineral mixture या खनीज लवन दे रहे हैं, तो उससे बहुत सारी जो समस्या हैं, वो अपने आप खतम हो जाएंगी, जो बार-बार फिरने की समस्या है, आगे की नहीं हो रही है, आमे में नहीं आ रही है आपका पशू, तो वो समस्या उससे दूर हो जाएगी, तो आपको क्या है, आप किसी भी company का mineral mixture खरीद सकते हैं, लेकिन अगर आपको अच्छा mineral mixture है, और आपको पैस है, जो कि जो दूसरी companies हैं, उसके हिसाब से बहुत सस्ता है, लेकिन बहुत ही किफायती mineral mixture है, दूसरा कारण ये है, कि आप अपने पशू को हर 3-4 महिने पे पेट के कीड़ों की दवाई नहीं दे रहे हैं, पेट के कीड़ों की दवाई ना दे रहेने का कारण ये है, कि आ क्या होगा, जो आपका पशू है, उसको पूराचारा की जो amount है, जो उसकी energy है, वो नहीं मिल पाएगी, तो उससे क्या होएगा, बहुत जारे जो process हैं, जो की सब चीजों में use होते हैं, वो बीच में रुख जाएंगे, तो उसकी वज़े से आपका जो पशू है, उसमें का आपको देनी है, और क्या कारण हो सकते हैं, हो सकता है कि आपका पशू जब आमे में आ रहा है, तो आप उसको सही तरीके से पता ही नहीं चल रहा है, तो इसके लिए आपका सबसी में मक्षद क्या है, कि आपका पशू हर 21 दिन में आमे में आ रहा है, कि नहीं आ रहा, अग अगर आप उसको नहीं कर सकते कि वो आमे में आया तो आपको उसके उपर एक कड़ी नजर रखनी है कि हर 20 दिन के बाद वो पशु आमे में आए कई बार क्या होता है कि जो भैस में यह समस्य है कि वो बोलती नहीं है तो आपको क्या करना है जब वो आमे में आएगी तो क्या ह उसकी जो बच्चा दानी से है तार निकलेगा तो आपको यह ध्यान रखना है कि तार आ रहा है कि नहीं आ रहा और अगर जो तार है उसकी जो कंसिस्टेंसी है वो कैसी है उसमें कुछ सफेज छिछड़े तो नहीं आ रहे हैं तो आपको यह चीज का ध्यान रखना है और क्या सकता है सबसे जरूरी क्या है हमारे पशु पालकों के लिए कि एक साल में एक गाएं एक अपना बच्छडा दे या बहुत तीन साल में एक भैंस के दो कटड़े हो जाएं लेकिन यह जो समस्या है घंबीर समस्या है इसको हम क्या कहते है रिपीट ब्रीडिंग इसकी वजए से दो साल में तीन साल में हम एक जो कटड़ा या बच्छड़ा है वो नहीं ले पा रहे हैं तो उससे क्या होएगा उनका एकनॉमिक लोस बढ़ जाएग लेकिन आपका पशू दूद नहीं दे पाएगा इसलिए आपको जो यह समस्या है घंबीर समस्या इसका अगर आप सही से निदान करेंगे सही इसका ध्यान रखेंगे कि आपका पशू दो महीने में तीन महीने में आगे का क्यों नहीं हो रहा है आप बार बार अच्छे सीम लेकिन आप जाएंगे नहीं तो आपको बताएंगे कैसे एक सबसे बड़ी समस्या क्या है गाओं में कि हम पंचायत के जोटे रख लेते हैं हमें यह नहीं पता उस जोटे की जो सीमन की क्वालिटी है वो कैसी है ना हमारे पास टेस्टिंग है उसकी तो हम अगर पंचायत का जोटा रख रहे हैं तो हमारा सबका फर्ज यह है कि जो भी जोटा है उसकी हम सारी डिजीज टेस्टिंग करवाएं क्योंकि वो जो जो जोटा है वो जो गाओं की सारी भैसों को कवर कर रहा है अगर उसमें प्रॉबलम है तो समझें कि जितनी भी आपके पशू है जिनका जिनको उसने cover किया है, उनमें सब में problem आ जाएगी, तो आप कोशिश यही करें, कि आप अच्छे quality का बीज रखवाएं, अगर जोटे से आप से मिलवाना है, तो आप कोशिश करें, कि उस जोटे की जो pedigree है, मतलब उसकी मा, उसकी बाप का जो भी record है, वो आपको पता होना अच्छी, आप ऐसे ही वही कोई किसी ने डेरी में जोटा रखा हुआ है, किसी ने पंचायद में जोटा रखा, तो आप उससे अपनी भैंस को ना मिलवाएं, उससे क्या होएगा, आपके पशु में, अगर उसमें बीमारिया है, कुछ बीमारिया होती है, जो मादा से, अच्छ बीमारिया है, जो फैलती है एक दूसरे से, उन बीमारियों से वो बंचित होना चाहिए, उसके लिए एक टेस्टिंग होती है, हमारे CIRB में भी होती है, लुआस में भी होती है, कुछ बीमारिया है, जैसे बृसला है, टीबी है, जेडी है, ट्राइकोमोनियसिस है इन बिमारियों से आपका जोटा फ्री होना चाहिए तब ही आप उसको आगे के लिए यूज कर सकते हैं अब इसका निदान कैसे करें आप अपने regular basis पे खनीज लवन को आप अपने चाट में डालिए एक मुठी डेली आप चाट में डालिए हर तीन महिने में उसको पेट के कीड़ों की गोली दीजिए अगर उसमें कोई भी समस्या होती है बच्चेदानी में तो आप तुरंत अपने पशु चिकित सक से मिलिए और उसकी टेस्टिंग करवाईए अगर आप सुमन की कॉलिटी देखें तो आपको एक अच्छे कॉलिटी के सीमन जैसे की जो हमारे सरकारी एस्पिताल में आता है तो आप कोशिश यह करें कि आप 20 रखवाए ना कि जो आपके पंचायत में जो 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 जोटे हैं उससे मिलुआए और क्या हो सकता है? जब आपका पशू ब्याता है तो उस time यह होता है कि पशू की जो दूद की उतपादन होती है वो जादा होती है लेकिन जो उसको हम चार्ट डाल रहे हैं वो हमारा चार हफ़ते में जाके उसके सबसे ज़ादा amount में हम उसको देते हैं तो आप ये कोशिश करिए कि ब्याने से पहले दो हफते पहले आप उसको थोड़ा थोड़ा चार्ट देना शुरू करें ताकि जब वो दो हफते चार हफते पर सबसे ज्यादा दूद देगी तो उसकी जो अमाउंट है जो आप चार्ट डाल रहे हैं वो बराबर हो जाए तो